अगर आप नहीं चाहते कि आपकी भी ielts स्पीकिंग में मोए मोए हो जाए तो इस न्यूज़ को और जो आपकी स्क्रीन के ऊपर चलेगा उसको ध्यान से देखना, क्योंकि अगर आप नहीं देखोगे या फिर उस चीज़ को नहीं समझोगे तो स्पीकिंग में स्कोर नहीं आएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर कमेंट देखिए, स्टूडेंट के हमें कमेंट आए और हमने उनका रिप्लाई भी किया है। आजकल स्पीकिंग में एक फॉर्म है वो फिल नहीं होता, वो साइन नहीं होता, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है। सेकंड रीजन, स्टूडेंट आज ही सिर्फ दो घंटे पहले अपनी स्पीकिंग देकर आया है और देख सकते हो उन्होंने क्या कहा है, hello sir, I have attend my interview today, कि मैंने आज अपना एग्जाम दिया था बट मैं कंफ्यूज हूँ क्योंकि पार्ट वन में मुझसे टेन क्वेश्चन पूछे गए, उसके बाद मैंने चार ईडीएम भी यूज़ करे, मैंने वोकेबुलरी भी यूज़ करी, बट पार्ट थ्री में उसने एक क्वेश्चन ही मेरे से बार बार पूछा। ऐसा क्यों हुआ? क्या सर मेरे सिक्स या फिर सिक्स पॉइंट फाइव band score आ जाएंगे या फिर नहीं आएंगे? इन्होंने फोर ईडीएम यूज़ करे, इन्होंने वोकेबुलरी रीड करी है पार्ट वन में एंड कंक्लूजन में, प्लस मतलब कि पार्ट टू में। पार्ट थ्री में इनको ज़्यादा प्रॉब्लम आई है, क्वेश्चन एक ही पूछा गया, बार बार सेम वर्ड्स इन्होंने यूज़ करे हैं, तो प्रॉब्लम तो आएगी इनके बैंड स्कोर में। बट सोल्यूशन क्या है मैं आपको वो भी बताता हूँ। उससे पहले बात करेंगे रियल एग्जाम टेस्ट की, रियल एग्जाम prediction की। क्यू कार्ड चेंज होंगे अप्रैल में, नई पीडीएफ आएगी। किसी भी स्टूडेंट को लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग पीडीएफ चाहिए, आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो मेरे whatsapp के ऊपर। प्रैक्टिस टेस्ट नहीं है ये, prediction टेस्ट है। रियल एग्जाम टेस्ट होते हैं, स्क्रीन के ऊपर screen recording plus student result खुद के सेटिस्फेक्शन के लिए देख सकते हो। ट्रस्ट हो then you can drop me message. अगर आपने भी सेम ऐसा अच्छे वाला रिजल्ट लेना है तो मैसेज करके ले सकते हो पीडीएफ हमारे से। सबसे बड़ी चीज़ है ईडीएम को यूज़ करना। ईडीएम तो बहुत अच्छे तरीके से यूज़ हुए, बट दो ईडीएम काफ़ी है, टू ईडीएम काफ़ी है आपके स्पीकिंग पार्ट टू में। पार्ट वन के क्वेश्चन बहुत अच्छे जाते हैं, हमेशा प्रॉब्लम पार्ट थ्री में आती है। जब हम बार बार एक ही वर्ड्स को या फिर टू वर्ड्स को या फिर थ्री वर्ड्स को रिपीट करते हैं तो एग्जामिनर के ऊपर एक बुरा इफेक्ट पड़ता है हमारी स्पीकिंग का। इसलिए अगर आप बार बार वर्ड्स नहीं रिपीट करना चाहते अपने पार्ट थ्री में, तो कोशिश करें एवरी क्वेश्चन में एग्जाम्पल ऐड करने की। एवरी क्वेश्चन में अगर आप एग्जाम्पल ऐड करोगे तो आपकी वर्डिंग है वो टोटली चेंज हो जाएगी और एग्जामिनर भी बार बार आपसे एक क्वेश्चन घुमा फिरा कर नहीं पूछेगा, तभी आपका जो स्कोर है सिक्स पॉइंट फाइव या फिर सिक्स आएगा। वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक जरूर करना आपकी अच्छी स्पीकिंग के लिए।